अस्सलामुअलैकुम, I am Irfan from Makkah hardware and paint store. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा curtain rod की brackets के बारे में।
और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
जैसा कि हर घर में, हर ऑफिसेज़ वगैरह में और बहुत सी जगहों पर पर्दे लगाए जाते हैं और पर्दे लगाने के लिए पर्दा रॉड लगाया जाता है और पर्दा रॉड लगाने के लिए पर्दा ब्रैकेट की ज़रूरत होती है, क्योंकि पर्दा रॉड ब्रैकेट के बग़ैर ना ही पर्दा लग सकता है और ना ही पर्दे को आप हैंग कर सकते हैं।
अरे कहना क्या चाहते हो?
तो आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा कि कौन से रॉड को आप कौन सी ब्रैकेट लगाएं ताकि आप पर्दे का सामान लेने जब हार्डवेयर शॉप पे जाएं तो आपको किसी मुश्किल का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों, पहले बात करते हैं सिंपल ब्रैकेट की, यानी कि सादा ब्रैकेट। ये इस तरह की होती है, हम इसको सादा ब्रैकेट भी कहते हैं और पतरी वाली ब्रैकेट भी कहते हैं, क्योंकि इसके साथ ये पतरी होती है और साथ ये स्क्रू होता है और नट होता है और ये लोहे की बनी होती है। इसमें 1 इंच वाला पाइप भी आ जाता है और 0.75 इंच वाला पाइप भी आ जाता है, क्योंकि पाइप के सिर्फ दो साइज़ होते हैं, 1 इंच और 0.75 इंच। आपने उस लिहाज से अपनी ब्रैकेट को लेना है।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
इसमें 4 सुराख होते हैं। इसको आप दीवार पर स्टील कील की मदद से भी लगा सकते हैं और रावल प्लग और स्क्रू की मदद से भी लगा सकते हैं। अब बात करते हैं गोल ब्रैकेट की। गोल ब्रैकेट इस तरह की होती है, इसमें दोनों साइज़ होते हैं, 1 इंच वाला और 0.75 इंच वाला। 1 इंच वाले पाइप को आप 1 इंच वाली ही ब्रैकेट में लगाएंगे और 0.75 इंच वाले पाइप को आप 0.75 इंच वाली ब्रैकेट में ही लगाएंगे। ये देगी लोहे की बनी होती है। इसका ये दो पार्ट्स होते हैं, एक ये वाला और दूसरा ये वाला। इसमें रॉड आता है और ये दीवार के साथ लगती है। अब इसका क्या मकसद है? इसका मकसद ये है कि अगर आपने अपने पर्दे को दीवार से थोड़ा सा हटा के लगाना है तो आपने इसकी पिन को बाहर निकाल के यहाँ से आप स्क्रू की मदद से टाइट कर देंगे। इस तरह से आपका जो पर्दा होगा दीवार से थोड़े फासले में लगेगा। तो दो पाइप इकट्ठे लगाना चाहते हैं तो उसके लिए भी इस तरह की ये ब्रैकेट होगी। इसमें दोनों पाइप लग जाते हैं। ये भी पतरी वाली और सिंपल ब्रैकेट है। इसमें दोनों साइज़ लग सकते हैं, 1 इंच वाला और 0.75 इंच वाला। उसके बाद इसमें गोल वाली ब्रैकेट भी होती है, इसमें भी आप दोनों पाइप लगा सकते हैं। और इसमें ये टेक्सचर कलर होता है। अगर आप क्रोम कलर का पाइप लगाना चाहते हैं तो आप ये इस तरह की क्रोम ब्रैकेट लेंगे, क्रोम कलर की। इसमें भी ये सिंगल होती है और ये डबल ब्रैकेट भी आती है जहाँ पे आप डबल पाइप चला सकें। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपने अपने दो पिलर्स या दो दीवारों के दरमियान में पर्दा लगाना है, फ़र्ज़ करें ये आपकी दो दीवारें हैं, आप इसके दरमियान में रॉड लगाना चाहते हैं और साइडों पे दीवार भी नहीं है, तो आप कौन सी ब्रैकेट के साथ अपना पर्दे का रॉड लगाएंगे। आपने इस तरह की ब्रैकेट ले लेनी है। इसको हम ग्लासी ब्रैकेट भी कहते हैं और side bracket भी कहते हैं। इसके लगाने का तरीका भी मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
इसको जब आपने लगाना है, आपने दोनों दीवारों पर निशान लगाकर इक्वल रख के इसको लगा देना है। फिर उसके बाद जब आप पाइप लगाने लगे या रॉड लगाने लगे, आपने इसको इस तरह से खोल देना है। इसमें ये चूड़ी होती है, ब्रैकेट को आपने खोल के इसके अंदर इस तरह पाइप लगाकर फिर आपने इसको इसके ऊपर लगा देना है चूड़ी की मदद से। इस तरह से आप इसको अपनी दोनों दीवारों के दरमियान में पाइप को लगा सकेंगे। और ये चीज़ आपकी सूटिंग अलमारी में या कपड़ों वाली अलमारी में जब आप कपड़े हैंग करने के लिए रॉड लगाते हैं तो आप इसी ब्रैकेट की मदद से अपने रॉड को लगाकर अपने कपड़े हैंग करेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो
नहीं।
तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा ताकि मैं इस तरह की वीडियोज़ आपके लिए लेके आता रहूँ। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।
इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं, मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।